हेलो फ्रेंट्स तो इस वीडिये में बनाना सिखेंगे इंजिन कूलेंट और क्या है फार्मला इसका यह कूलेंट बेसिकली मदद करता है हमारी गाड़ी के इंजिन को कूल डाउन करने में लेकिन इससे पहले मैं चाहूंगा कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइ करें और बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी तरीके के लेटस वीडियो आपको मिलते रहें तो चलिए शुरू करते हैं तो वन लीटर इंजिन कूलेंट बनाने के लिए हमें इन चीजों की जुरुत होगी जिसमें की सबसे पहले आता है हमारा एथिलेन ग्लाइकॉल जिसके हमें 900 ml तक जुरुत होगी यानि की 90% तक और दूसरी चीज है डी आइनाइस्ट वाटर या डी एम वाटर अराउंड 100 ml तक हमें इसके जुरुत होगी और तीसरी चीज है ग्रीन कलर पाउडर और एक खाली विकर और एक स्टिरिंग रॉट तो चलिए इसे बनाते है तो सबसे पहले हम आड़ करेंगे एथिलीन ग्लाइकॉल यह एक ट्रांस्परेंट लिक्विड है अराउंड 900 ml तक हम इसे हमारे खाली विकर में डाल देंगे यह है आपको मारकेट में अराउंड 62-70 रुपीज पर लीटर में मिल जाएगा और यह है एक मेजर इंग्रिडिंट भी है इंजिन कुलेंट बनाने का और दूसरी चीज जो हम इसके अंदर आट करेंगे वो है de-ionized water इसे हम de-minerized water भी कहते हैं आराउंड 100 ml तक इसे हम हमारे वीकर में डाल देंगे तीसरी और आखरी चीज जो हम इसमें आट करेंगे वो है green color powder तो चलिए थोड़ा साम इसे आट कर लेते हैं और अब हम इसे हमारी stirring rod की मदद से mix कर लेंगे और आप देख सकते हैं हमारा solution dark green color का बन गया है बिलकुल उस color का जिस color का आपको market में engine coolant मिलता है अच्छे से mix करने के बाद और थोड़ी देर रखने के बाद हम देखेंगे हमारा engine coolant तयार हो गया है वन लीटर quantity में और इसे हमने बहुत ही कम कीमत में बनाया है इसे बनाने की cost just 50 रुपीज पर लीटर है और आप देख सकते हैं यह बहुत ही high quality engine coolant है तो चलिए अब हम इसकी packaging कर लेते हैं तो चलिए अब हम हमारे engine coolant की packaging कर लेते हैं एक empty bottle में भर कर आप देख सकते हैं यह बिलकुल market में बिखने वाले engine coolant की तरह ही दिख रहा है और अब हम इसकी cap लगा लेंगे और packaging होने के बाद आप देख सकते हैं हमारा product तयार हो गया है यूज करने के लिए भी और market में sell होने के लिए भी यह really काफी effective product है यह आपके गाड़ी के heated engine को cool down रखता है और उसकी performance बढ़ाता है और इसे हमने बहुत ही कम कीमत में बनाया है इसके engine coolant liquid की cost है just 50 rupees per liter और इस empty can की cost है 10 to 15 rupees तो in all यह engine coolant की bottle आपको just 65 rupees की पड़ेगी और यह market में around 180 to 200 rupees तक बिखती है तो आप इसका business करके around 300% तक मुनाफ़ा कमा सकते हैं यह बहुत ही profitable business idea है तो friends देखा आपने कितना आसान है engine coolant बनाना सिर्फ तीन चीजों की मदद से एथिलीन ग्लाइकॉल, डियाइनाइज़ वाटर और ग्रीन कलर पाउडर हमने इसमें इथिलीन ग्लाइकॉल 90% तक यूज़ कराया है क्योंकि हम high quality का engine coolant बनाने जा रहे थे लेकिन आप चाहें तो इथिलीन ग्लाइकॉल 70 to 80% तक भी यूज़ कर सकते हैं इससे आपके cost cutting हो जाएगी हाँ ये थोड़ा low grade में बनेगा लेकिन ये आपको competitive market से बचाएगा तो friends मैं आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज से like करें और subscribe करें मेरे YouTube चनल को ताकि इसी तरीके के latest videos आपको मिलते रहें Thanks for watching and stay connected